ये अभी तक इसको मिला के 40 नामांकन पत्र दाखिल किए गए हैं और अभी 30 तारीख तक समय है, तो और भी आने की आशा है। तो 30 तारीख को 3 बजे तक ये पिक्चर क्लियर होगी कि कितने नामांकन पत्र दाखिल हुए और इनकी जो स्क्रूटनी है वो 2 तारीख मंडे को, 2 जुलाई मंडे को 11 बजे से शुरू होगी।
सर, इसके बाद आगे की प्रक्रिया कैसे चलेगी? चुनाव जब 19 तारीख के लिए तय हुआ है तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नहीं आके यहाँ दिल्ली में वोट डाल सकते हैं, सांसद जो है, उन लोगों के लिए व्यवस्थाएं क्या बनाई हुई हैं?
पहले तो ये बात इलेक्शन कमीशन ने क्लियर कर दी है कि जितने भी सांसद हैं उनको दिल्ली में वोट डालना है और जितने भी ये एम एल एज़ हैं उनको अपनी जो भी राज्य है उसकी कैपिटल में जहाँ भी उनका जो भी है समिति जो अपनी राज्य की उनकी जो है वहाँ पर नामांकन वहाँ पर वोट डालने की व्यवस्था की गई उनके लिए।
सर, ये जो एक बहुत बड़ा चुनाव ये है, एक हिसाब से देखिए मतदाता सूची के हिसाब से ये छोटा चुनाव है, लेकिन इसकी पूरी परिधि जो है पूरा देश है, जिसमें कश्मीर से कन्याकुमारी तक। ऐसे में रिटर्निंग ऑफिसर के रूप में पूरे देश भर में कोऑर्डिनेशन कितना जटिल काम है सर ये?
नहीं, जैसा आपने सही कहा कि एक तरह से तो नंबर ऑफ वोट काउंट करने में सिर्फ 5000 के आसपास है, लेकिन हर एक वोट की जो वैल्यू है वो अलग है, उससे ही थोड़ा कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाता है। और उससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन इसलिए है क्योंकि बैलेट पेपर 30 जगह से यहाँ पे आने, टोटल 31 जगह वोटिंग होगा। एक तो हमारा पार्लियामेंट का और बाकी 30 स्टेट्स में। States also include the union territory of Delhi and Puducherry, तो 28 स्टेट और ये दो यूनियन टेरिटरी मिला के 30। तो 30 जगह से बैलेट बॉक्सेस को लाना, चाहे वो एक ही बैलेट बॉक्स होगा, लेकिन उसको लाना ये एक लॉजिस्टिक्स का जो है आई मीन प्रॉब्लम, तो वो तो बहुत गंभीर है और उसके लिए तरह तरह के इंतज़ाम किए जा रहे हैं। सब स्टेट गवर्नमेंट्स को लिखा जा रहा है, दिल्ली पुलिस को लिखा गया है और सब स्टेट के जो रेजिडेंट कमिश्नर्स हैं यहाँ पर उनको भी लिखा गया है और जो आपके इलेक्शन ऑफिसर्स हैं स्टेट गवर्नमेंट्स में उनको भी लिखा गया है। तो ये एक बहुत ही टीम वर्क की इसमें आवश्यकता है। Election commission, returning officer, assistant returning officers in the Rajya Sabha as well as in the states, और जो स्टेट इलेक्शन कमीशंस हैं उनका भी बहुत रोल है।